हेलो एब्रिवन वेलकम टू मैं चैनल दीज प्यूदी हैक्स तो मेरे पिछले काफी दिन दूब में निकले जिसके कारण मुझे बहुत संटैन हो गया है चैरे पे हाथ पे पैरों पे और मैंने कुछ कुछ दिन संस्क्रीन भी लगाई थी पर कई दिन स्किप भी हो गई थी और संटैन होने के लिए तो एक दिन भी काफी है तो यहां पर मेरे पास एक डीटैन क्रीम थी मैंने सुचा यह ट्राय करते हैं और इससे अच्छे से पता भी चल जाएगा डीटैन क्रीम कितना काम करती है क्योंकि मेरे ज्यादा संटैन हो रखा है तो पता चल जाएगा कित तो यहां पर मैंने जो डी 10 क्रीम मेरे पास थी उसकी एक पतली लेयर अपने चैरे पर लगा ली नेक पर भी लगा ली डी 10 क्रीम लगाने के बाद 15-20 मिनट हमें बेट करना है बीस मिनट बाद हमें इसकी मसाज करनी है आप चाहे तो हाथ से मसाज कर सकते हैं या फिर आपके इसके जोड सकते हैं और तरह तरह की मसाज कर सकते हैं फिलाल में इस पर प्लैस्टिक वाला टूल लगाया है जिसके आगे चार बॉल टाइप है फिर दूसरी बार मैंने ब्रस टाइप लगाया है इन पर मैं थोड़ी थोड़ी देर में पानी लगा रही हूं और मसाज कर र हुआ बहुत कम करती हूं ना के बराबर पर जब हम स्किन के डेली करने लगते हैं तो हमारे सके लिए और ग्लूइंग रहने लगती है तो यहां मैंने मसाज कर लिया है अब मैं आपको अपना दूसरा तोल दिखाती हूं जो अफोरड़ीबल रेट पर मिल जाता है हर जग है इसके साथ एक चोटा सा हेंडल होता है तो पकड़ने में काफी असान होता है इससे करने में काफी असान होता है इसके बाद एक टाल लिया है मैंने और यह सारी क्रीम में हटा दूंगी और क्रीम अटाने के बाद आप चैरा दो लें और मुझे अभी से अपनी स्किन काफी क्लियर लग रही है इसके बाद मैंने टोनल स्प्रे किया बस मन किया टोनल स्प्रे करने का फिर चैरे को दो लिया है और हाँ डीटन क्रीम काम करती है मेरी स्किन पहले से काफी क्लियर लग रही है मुझे अच्छा फील हो रहा है तो आप ही D10 क्रीम ट्राइ कर सकते हैं अगर आपको संटेन हो रखा है तो इसके बाद मैंने हमाल्या की जेल क्रीम लगाई और एक आई क्रीम लगाई और बस बाबाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में